Rubina dilaik अब बन चुकी हैं इंटरनेशनल फेम। क्यों कह रहे हैं मैं ऐसा बताएँगे इस वीडियो में। Hello this is Lisa Gangwani और भाई Rubina dilaik ने सिर्फ इंडियन हार्ट ही नहीं जीत लिए हैं, ओवरसीज भी कई लोगों के दिल। कैसे हम ये बोल सकते हैं, हम आपको बता दे रहे हैं कि भाई कनाडा में कर रही थी Rubina dilaik ट्रेंड, कोई छोटा मोटा ट्रेंड नहीं, पूरे 47,000 ट्वीट्स का ट्रेंड। जी हाँ, 47 के ट्वीट्स के साथ कनाडा में कर रही थी Rubina dilaik ट्रेंड। इसके पहले वो नेपाल, बांग्लादेश और पाकिस्तान में भी कर चुकी है ट्रेंड। यानी कि Rubina dilaik बनती जा रही हैं इंटरनेशनली फेमस स्टार और उसकी वजह है Bigg Boss 14 में उनका उम्दा प्रदर्शन। Bigg Boss 14 की बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंटेस्टेंट की तरह उभर कर नजर आ रही हैं Rubina dilaik और अब हर जगह वो दिल जीतते हुए नजर आ रही हैं अपनी परफॉर्मेंस से, अपनी बोलचाल से और अपने हर तरह के रवैये से। जी हम आपको बता दें कि Rubina dilaik एक ऐसी कंटेस्टेंट है जिन्होंने अपनी कोई भी लिमिट क्रॉस नहीं की है, कभी भी घर के अंदर किसी से भी हुई है उनकी बहस, वो एक भाषा के दायरे में ही रहकर करती हैं बात। बहुत ही अ, अच्छी तरीके से रुबीना अपना पॉइंट सामने रखती हैं, चाहे वो किसी भी बहस के दौरान हो या फिर उनको आ रहा हो कितना भी गुस्सा, वो नहीं करती हैं अपनी लिमिट्स क्रॉस। और इस अंदाज को ऑडियंसेस काफी पसंद कर रही हैं कि एक स्ट्रॉन्ग कंटेस्टेंट के होने के साथ साथ अपना पॉइंट सामने रखने के साथ साथ रुबीना को याद है कि उनको किस तरीके से पेश आना है, किस तरीके से खुद को कंडक्ट करना है। इसी बात को लेकर Rubina dilaik के फैंस दिन पर दिन बढ़ते जा रहे हैं। जहां इंडिया में कल ट्रेंड कर रही थी Rubina with this tag BB 14 queen Rubina dilaik और उस पर 120 के से ज्यादा ट्वीट्स आ चुके थे, यानी कि 120,000 से ज्यादा, 1,20,000 से ज्यादा ट्वीट्स मिल चुके थे Rubina dilaik के नाम पर। तो वहीं कनाडा में भी Rubina dilaik के हैशटैग कर रहा था ट्रेंड और इससे पता चलता है कि रुबीना सिर्फ हिंदुस्तानी दिलों पर नहीं पूरे दुनिया के दिलों पर कर रही हैं राज और कहीं ना कहीं बनती जा रही हैं इंटरनेशनल फेम। रुबीना ने अपने सर पे बीबी ट्रेंड मास्टर का ताज एक बार फिर से सजा लिया है तीसरे हफ्ते में भी और इसी के साथ एक और हैट्रिक मारकर उन्होंने एक और रिकॉर्ड कर लिया है अपने नाम पर। तो भाई आपका क्या कहना है Rubina dilaik के इस रिकॉर्ड के बारे में, इस, अ, इंटरनेशनल फेम के बारे में लिखकर बता दीजिए मैं कमेंट सेक्शन में। साथ ही मत चैनल देखते रहिए क्योंकि ऐसी ही खबरें हम आप तक पहुंचाते रहेंगे।